नमस्कार, आज हम 17 अक्टूबर 2020 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, press the bell icon. PDF आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने कपिला अभियान शुरू किया है? और इसका सही आंसर है option C B, ministry of education के द्वारा कपिला अभियान शुरू किया गया है। यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर जो हैं श्री रमेश पोखरियाल, ठीक है, निशांक, जिन्होंने वर्चुअली लॉन्च किया है कपिला कलाम प्रोग्राम, जो कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लिटरेसी और अवेयरनेस कैंपेन है। यह एक तरह से अवेयरनेस कैंपेन है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लिटरेसी से ले के लिए, ठीक है, जो कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जो एट्टी नाइन्थ बर्थ एनिवर्सरी पर, ठीक है, इसे लॉन्च किया गया है। पेटेंट जो होते हैं इन्वेंशन के, ठीक है, उसके लिए यह इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है। मतलब ये जो कैंपेन है वह मेनली जो इन्वेंशन से रिलेटेड जो पेटेंट करवाते हैं उनके लिए है, और जितने ज़्यादा पेटेंट होंगे इन्वेंशन इन्वेंशन में उतना ही इंडिया जो है वह आत्मनिर्भर बनेगा। इस कैंपेन के तहत जो है वह स्टूडेंट जो है वह इंफॉर्मेशन देंगे, ठीक है, science and technology, science science and technology system patents के बारे में। इंस्टीट्यूशन इनोवेशन काउंसिल, ठीक है, जिसका आईआईसी 2.0 एनुअल रिपोर्ट जो है वह प्रेजेंट की गई है इस ओकेज़न पर, और लॉन्च किया गया है डबल आई सी 3.0 भी, ठीक है। इट हैज़ बीन डिसाइडेड, और यह डिसाइडेड किया गया है कि 15 अक्टूबर से लेकर 23 अक्टूबर तक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लिटरेसी वीक जो है वह सेलिब्रेट किया जाएगा, और double I C institution innovation council 3.0 website भी लॉन्च की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश को तीन साल के लिए यूएनएचआरसी के सदस्य के रूप में चुना गया है? और इसका सही आंसर है option D, Pakistan, China, Nepal तीनों को ही तीन साल के लिए यूएनएचआरसी के सदस्य के रूप में चुना गया है। पाकिस्तान, चाइना, रशिया, क्यूबा, ठीक है, इन सभी को United Nation human rights council के लिए चुना गया है, जबकि इनके जो ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड है वो काफ़ी ज़्यादा बेकार है। उसके बाद भी इन कंट्रीज़ को यूएनएचआरसी के मेंबर के रूप में इलेक्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे पर किस राज्य ने हाथ धोना रोके कोरोना अभियान शुरू किया है? और इसका सही आंसर है option D, Uttar Pradesh state ने लॉन्च किया है हाथ धोना रोके कोरोना कैंपेन, ठीक है। उत्तर प्रदेश चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, जिनके द्वारा लॉन्च किया गया हाथ धोना रोकें कोरोना कैंपेन 15 अक्टूबर 2020 को। इस कैंपेन जो है वह लॉन्च किया गया है ताकि जो मेनली फोकस किया जा सके और एम्फेसाइज किया जा सके लोगों को, आप सैनिटेशन प्रैक्टिस और ग्लो को फॉलो करें, ठीक है, अच्छे से हैंड को वॉश कीजिए। और ये जो कैंपेन है वह स्टार्ट किया गया है ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे पर। ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे जो कि ऑब्जर्व किया जाता है पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार, मतलब इस साल जो है पंद्रह अक्टूबर 2020 को इसे सेलिब्रेट किया जा रहा है। इस बार की थीम है हैंड हाइजीन फॉर ऑल, याद रखिएगा hand hygiene for all.
उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ रिवीजन। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर, गोरखपुर का टेराकोटा प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिला हुआ है। आईआईटी कानपुर ने डेवलप किया एक इंडिजीनियस सीड बॉल जिसका नाम है बीज, bio compost enriched eco friendly global. Next है बाल श्रमिक विद्या योजना, ठीक है, ये यहीं लॉन्च की गई है उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है जो कुशीनगर एयरपोर्ट है वह अभी एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट अप्रूव्ड कर दिया गया है। Rihand super thermal power plant जो है वह यूपी में ही है। Rani Lakshmibai central agriculture university भी यूपी में ही है। ऑर्गेनिक फूड प्रोसेसिंग यूनिट जो है उसका इनॉग्रेशन जो हुआ है वह यूपी में ही किया गया है, ठीक है, मतलब ये सेटअप की गई है यह यूनिट जो है ऑर्गेनिक फूड प्रोसेसिंग की यूपी में। यूपी गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है ambitious NRI unified portal. Biggest film city जो है वह यूपी में स्टैब्लिश होगी। यूपी ने लॉन्च किया यू राइस पोर्टल, ठीक है, और यूपी ने ही इनॉग्रेट किया है I N O X oxygen plant, ये एक ऑक्सीजन प्लांट है। यूपी के बारे में कुछ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन, यहाँ के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और सीएम है यहाँ के योगी आदित्यनाथ। दुधवा नेशनल पार्क है यहाँ पर। और रामसार वेटलैंड की बात करें, जो रामसार साइट्स जो हैं, जो वेटलैंड आते हैं इसमें Nawabganj bird sanctuary, Parvati Agra bird sanctuary, Saman bird sanctuary, Samaspur bird sanctuary, Senti bird sanctuary, Sarsai और अपर गंगा रिवर। लोकेशन आप देख सकते हैं मैप में यूपी, ठीक है, कैपिटल है लखनऊ, इंटरनेशनल बॉर्डर टच होता है नेपाल के साथ। और अगर हम स्टेट की बात करें, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने आईएनएस सिंधु वीर नामक अपनी एक किलो वर्ग की पनडुब्बी को किस देश में स्थानांतरित करने का निर्णय लिया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी म्यांमार। हाल ही में भारत जो है वह आईएनएस सिंधु वीर नामक उनकी जो अपनी एक किलो वर्ग की पनडुब्बी जिसे हम सबमरीन बोलते हैं वह म्यांमार को स्थानांतरित करने का निर्णय लिया है, मतलब उनको दिया जा रहा है म्यांमार को। कैपिटल म्यांमार की नापाई तो है, करेंसी यहाँ की बर्मीज क्याट है। प्रेसिडेंट जो है म्यांमार के वह विन मिट, विन मिंट है। इंडिया ने डिसाइड किया है कि वो ट्रांसफ़र करेगा one of its Kilo class submarine जिसका नाम है आईएनएस सिंधु वीर, म्यांमार नेवी को यह सबमरीन दी जा रही है, ठीक है। ये एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है म्यांमार की नेवी के लिए, ठीक है, और ये फर्स्ट सबमरीन है जो इंडिया के द्वारा म्यांमार नेवी को दी जा रही है।
इसी के साथ इंडिया जो है वो एग्री हुआ है कि वह सप्लाई करेगा artillery guns, bullet proof jacket, tank और, और भी इक्विपमेंट्स जो है मिलिट्री से रिलेटेड वह म्यांमार को दिए जाएंगे, ठीक है। I N S Sindhuvir जो है उसमें वाइड रेंज ऑफ वेपन्स और सेंसर्स लगे हुए हैं, ठीक है। यह एडवांस वेपन है, ठीक है। और जो क्लो क्लास सबमराइन जो है इसके बारे में हम जानते हैं, ठीक है। जो क्लो क्लास सबमराइन में से एक सबमराइन दी जा रही है ना म्यांमार को, उसके बारे में जानते हैं, ठीक है। यह एक डीजल इलेक्ट्रिक अटैक सबमराइन है, ठीक है, जो कि डिज़ाइन और बिल्ड की गई है सोवियत यूनियन, ठीक है, ताकि जो सोवियत नेवी है उनके लिए सोवियत यूनियन ने तैयार की थी और डिज़ाइन की थी यह क्लो क्लास सबमराइन, जिसे डीजल इलेक्ट्रिकल अटैक सबमराइन भी कहते हैं। फर्स्ट जो क्लो क्लास सबमराइन जो थी, ठीक है, वह सर्विस में आई थी 1980 में और किसकी, सोवियत नेवी ने यूज़ किया था इसको फर्स्ट टाइम 1980 में। इसके अलावा सोवियत यूनियन ने इसको एक्सपोर्ट भी किया था कई सारी कंट्रीज़ को। 40 क्लो क्लास सबमराइन जो है वह Russia, India, China, Poland, Algeria, India, Iran, Russia, Romania और वियतनाम, इन सभी को जो है वह दी गई थी, ठीक है। और इंडिया के पास ना 10 क्लो क्लास सबमराइन है, जो पूरे 10 क्लो क्लास सबमराइन है उनको बोला जाता है सिंधु घोष क्लास, ठीक है। कुछ रिवीजन भी करते हैं म्यांमार के बारे में, बारे, बारे में, ठीक है। इंडिया और म्यांमार जो है वह दोनों वर्क कर रहे हैं सिट्टे पोर्ट्स पर। जो म्यांमार का जो रखीने पोर्ट है वहाँ पर सिट्टे पोर्ट है, ठीक है, दोनों इस पर ऑपरे वर्क कर रहे हैं और इसको ऑपरेशनलाइज कर दिया जाएगा 2021 में। 2021 के जो फर्स्ट क्वार्टर है तब से यह स्टार्ट हो जाएगा ये सिट्टे पोर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सीलम एंड एनफ्यूजर मॉडल समाचारों में है, यह निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? सीलम और एनफ्यूजर यह इम्प्रूव एयर क्वालिटी फॉरकास्ट है, मतलब यह एयर क्वालिटी की जो फॉरकास्टिंग करते हैं उसको इम्प्रूव करने में ये मॉडल मदद करेंगे। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जिन्होंने ऑपरेशनलाइज किया है इम्प्रूव करने के लिए एयर क्वालिटी की फॉरकास्ट मॉडल, ठीक है, जो कि सीलम और एनफ्यूज़र है। सीलम जिसका मतलब होता है, सीलम एक सिस्टम है, ठीक है, एटमॉस्फेरिक कंपोज कंपोजिशन के इंटीग्रेटेड मॉडल है ये, ठीक है, मतलब एक सिस्टम है, ठीक है, जो कि सारी जो इन्फॉर्मेशन होती है एटमॉस्फेयर की वो बताएगा। यह मॉडल जो है वो कैपेबल है कि वह डेटा जो है वह sea salt, pollen and blown dust से भी डेटा को रिकॉर्ड करेगा और फिर फॉरकास्ट करके इंफॉर्मेशन देगा। जबकि हम एनफ्यूज़र की बात करें तो एनफ्यूज़र एक एनवायरमेंटल इंफॉर्मेशन फ्यूज़न सर्विस है। यह पॉल्यूशन हॉटस्पॉट को आइडेंटिफाई करता है नेशनल कैपिटल रीजन में, एनसीआर में।
ठीक है, सीलम और एनफ्यूज़र जो है वह डेवलप किए गए हैं फिनलैंड के टेक्निकल कॉरपोरेशन से। डब्ल्यू आर एफ कैम, ठीक है, अगर हम डब्ल्यू आर एफ चैम की बात करें तो ये एक अनदर एयर क्वालिटी मॉडल है। जैसे अभी हमने सीलम और एनफ्यूज़र के बारे में तो पढ़ा, लेकिन डब्ल्यू आर एफ चैम जो है वह एक अनदर एयर क्वालिटी मॉडल है, ठीक है, जो कि अपडेटेड किया गया है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले ऑस्कर विजेता का निधन हो गया, उनका नाम क्या था? और उनका नाम था भानु अथैया। ठीक है, यह भारत की पहली ऑस्कर विजेता थी, इंडिया की first Oscar winner Bhanu Athaiya, ठीक है, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। और she won the मतलब ऑस्कर जीता था 1983 में जो एपिक फिल्म थी गांधी, ठीक है, उनके लिए इनको ऑस्कर मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व खाद्य दिवस वर्ल्ड फूड डे 2020 का विषय क्या है, मतलब थीम क्या है वर्ल्ड फूड डे की, ठीक है, जो 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड फूड डे जो 16 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि इसकी थीम क्या है, तो इसकी थीम है grow nourish sustain together. World food day जो कि 16 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है, इसकी थीम है ग्रो नॉरिश सस्टेन टुगेदर, ठीक है। और इंडिया का जो मेन फोकस है वर्ल्ड फूड डे पे वह ये है कि ट्रांसफैट को, जो ट्रांसफैट होता है उसको एलिमिनेट करना। और 2022 तक गवर्नमेंट का मेन एम यही है कि 2022 तक डब्ल्यू एच ओ का जो टारगेट है उससे एक साल पहले ही, ठीक है, इंडिया को ट्रांसफैट फ्री करना। और इसी के साथ इस ओकेज़न पर, ठीक है, लॉन्च किया गया ईट राइट कनेक्टिविटी चैलेंज। इसमें कंपटीशन हुए हैं, पोस्टर, फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन्स वगैरह हुए हैं, ताकि प्रमोट किया जा सके हेल्दी डाइटरी हैबिट्स को। मतलब जो मेन थीम रही होगी कंपटीशन की, फोटोग्राफी और पोस्टर्स डिज़ाइंस वगैरह की, उसमें उसका मेन एम ये था कि हेल्दी डाइटरी हैबिट्स को प्रमोट करना। और इसी के साथ लॉन्च किया गया है ईट स्मार्ट सिटी फसाई के द्वारा, food safety standard authority of India के द्वारा ईट स्मार्ट सिटी चैलेंज जो है वह लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने international institute of advance virology के संचालन का उद्घाटन किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, केरला स्टेट ने इनॉग्रेट किया है international institute of advance virology के ऑपरेशन को। अब चीफ मिनिस्टर जो हैं केरला के वह पिनरई विजयन है, जिनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है operation first phase international institute of advance virology, जो कि थोनाकल, ठीक है, कि यहाँ थोनाकल पर लाइफ साइंस पार्क पर इस इंस्टीट्यूट का international institute of advance virology का ऑपरेशन स्टार्ट किया गया है। केरला जो है, केरला के बारे में स्टैटिक सॉरी केरला के बारे में हम रिवीजन करते हैं। केरला जो है एनएसओ सर्वे के अकॉर्डिंग लिटरेसी रेट में टॉप किया गया है। स्नैक हैंडलिंग इंस्टीट्यूशनलाइज केरला में स्टार्ट किया गया है। केरला फर्स्ट सिटी है कंट्री की जिसने integrated water transport service provide की है by the metro. Kerala government नहीं सेटअप करेगी मेडिकल डिवाइस पार्क।
फर्स्ट एम्बुलेंस, जो फर्स्ट मेराइन एम्बुलेंस है वह प्रतीक्षा केरला में ही लॉन्च की गई है। केरला जो है वो फर्स्ट स्टेट है कंट्री का जो पूरी तरीके से उसने अपनी पब्लिक एजुकेशन को डिजिटल कर दिया है और केरला ने अभी U N I A T F award जीता है। केरला के अंदर जो नेशनल पार्क है, Eravikulam national park, Silent Valley national park, Periyar national park और Pampadum Shola national park, Mathikettan Shola national park, Anamudi Shola national park. Arif Mohammad Khan यहाँ के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्धिक संपदा भारत की वार्षिक report according to the intellectual property India annual report. ये बोल रहा है कि जो इंटेलेक्चुअल, ठीक है, प्रॉपर्टी इंडिया एनुअल रिपोर्ट 2018-19 के अकॉर्डिंग किस इंस्टीट्यूट ने टॉप किया है, ठीक है, किसमें, जिसने सबसे अधिक पेटेंट दर्ज करा है, ठीक है, तो सबसे अधिक पेटेंट दर्ज करने में शीर्ष स्थान किस संस्थान ने, किस इंस्टीट्यूट ने प्राप्त किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। अभी हाल ही में intellectual property India annual report release हुई है, ठीक है, जिसमें यह बताया गया है कि चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी, ठीक है, गौर गौरम जिन्होंने टॉप किया है, ठीक है, सारी यूनिवर्सिटी में, और इन्होंने जो हाईएस्ट नंबर ऑफ पेटेंट जो थे यहाँ पर वह 336 थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सप्ताह भारत अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और कृषि सप्ताह मतलब India international food and agri week के रूप में आयोजित किया जा रहा है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, 16 से 22 अक्टूबर को India international food and agri week के रूप में सेलिब्रेट किया जा रहा है। India international food and agri week जिसे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, ठीक है, वर्चुअली, और इसे सेलिब्रेट किया जाएगा 16 से 22 अक्टूबर तक। और इस बार की थीम है increasing farmers income, technology in agriculture and food processing. मतलब जो थीम है वो ये है कि फार्मर की जो इनकम है उसको इंक्रीज़ करना, एग्रीकल्चर और फूड प्रोसेसिंग में टेक्नोलॉजी को प्रमोट करना। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में पीएम ने निम्नलिखित में से किसकी वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए 75 मूल वर्ग का स्मारक सिक्का जारी किया है? और इसका सही आंसर है option C, F A O, food and agriculture organisation. पहला क्वेश्चन बिल्कुल ठीक है क्योंकि जो सुरक्षा कवच जो कि एक एंटी टेररिस्ट एक्सरसाइज है वह ऑर्गेनाइज की गई है इंडियन आर्मी और मुंबई पुलिस के बीच में। सेकंड जो है वो गलत है क्योंकि department of school education and literacy जिनके द्वारा इंप्लीमेंट किया गया है स्टार्स प्रोजेक्ट। ये भी गलत है क्योंकि आईएमएफ के द्वारा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जो है वो पब्लिश की जाती है। आप सभी ने सही आंसर्स दिए हैं कमेंट बॉक्स में। कैस्टेलोजो, ठीक है, ये मेडिटेरियन सी में लोकेटेड है, ठीक है, ये ग्रीस का एक आइलैंड है और ये भी गलत है।
आप सभी के लिए क्वेश्चन है, कौन सा देश दो साल के लिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के प्रेसिडेंट और को प्रेसिडेंट के रूप में चुने गए हैं? ठीक है, क्वेश्चन है कि कौन सी दो कंट्रीज़ हैं जो कि री इलेक्ट हुई हैं प्रेसिडेंट और को president ISA international solar alliance के लिए। पहला क्वेश्चन है सोलह अक्टूबर के रिवीजन में, क्या दिल्ली ने लॉन्च किया <coughs> सॉरी रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ कैंपियन? नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात ने लॉन्च किया सुजल मिशन ताकि टैप वाटर प्रोवाइड किया जा सके अर्बन्स में, ठीक है, अर्बन एरिया में। नेक्स्ट है जोजिला टनल, क्या वह जम्मू से कटरा को कनेक्ट करेगी? नेक्स्ट है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा लॉन्च किया गया है थैलेसीमिया बाल सेवा योजना। आप इनके आंसर कमेंट बॉक्स में ट्रू और फॉल्स की फॉर्म में दीजिए। इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। Thank you so much.